तो वस्तुओं का अपनी वास्तविक स्थिति से कैसे दूसरी स्थिति में परिवर्तन हो जाता है, ये कितनी दूरी होती है और ये किस पे निर्भर करती है, इसको समझने के लिए हम एक चित्र को देखते हैं। इस चित्र में हमने एक बर्तन लिया है जिसमें पानी लिया है। अब ये जो बिंदु P है ये इस बर्तन की तली पर है। अगर यहाँ पर पानी नहीं होता तो ये अपनी वास्तविक स्थिति पे हमको नज़र आता, क्योंकि ये वायु में सीधे गमन करते हुए हमारी आंखों में प्रकाश की किरण पड़ती। लेकिन यदि यहाँ पर पानी है तो जो प्रकाश की किरण इस P बिंदु से इस पानी की सतह पर पहुँचेगी तब यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन होगा, प्रकाश अपने मार्ग से मुड़ जाएगी। चूँकि प्रकाश सघन से विरल माध्यम में प्रवेश कर रही है, यानी पानी से वायु में, तो यहाँ पर प्रकाश अभिलंब से दूर झुकेगी। यहाँ पर हम देखें तो एंगल पी क्यू एन अपतन कोण आई है और एंगल एम क्यू आर अपवर्तन कोण आर है। और अपवर्तन के पश्चात ये बिंदु P हमको कहाँ नजर आएगा? ये जो किरण हम देख रहे हैं आर क्यू आर, यदि हम इसको पीछे की ओर लें तो ये P डैश से आती हुई नज़र आ रही है। मतलब जो P बिंदु है वो हमको कहाँ नज़र आएगा? P डैश पर। यदि इस पानी की गहराई मैं H लेती हूँ, यानी इस सतह से इस P बिंदु की गहराई H ली जा रही है, तो ये बिंदु P डैश पर नज़र आ रहा है। माना कि पानी से सतह के इस P डैश बिंदु तक की दूरी हम H डैश लेते हैं, तो अब हमको इस P बिंदु की गहराई कितनी नज़र आएगी? H डैश। अब यदि इस चित्र में हम देखें तो अभिलंब MN इस रेखा OP के समांतर है और QP रेखा इन दोनों समांतर रेखाओं को कट कर रही है, इसीलिए एंगल PQN बराबर होगा एंगल OPQ के और ये दोनों बराबर होंगे एंगल I के। ये दोनों ही कोण एकांतर कोण हैं। ऐसे ही एंगल MQR बराबर होगा O P डैश Q के, जो कि बराबर होगा अपवर्तन कोण के, क्योंकि ये दोनों ही कोण संगत कोण हैं, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। चूँकि प्रकाश की किरण यह पानी से हवा में जा रही है, तो हम वायु का अपवर्तनांक पानी की तुलना में लें, यानी कि W म्यू ए लें, तो स्नेल के नियम के अनुसार W म्यू ए बराबर होगा sine I upon sine R.
किंतु उत्क्रमणीयता के सिद्धांत के अनुसार हम जानते हैं W mu A बराबर होगा one upon A mu W. तो यहाँ हम इसका मान रख देते हैं। इस प्रकार समीकरण बनेगा one upon A mu W बराबर sine I upon sine R. यदि मैं इसका व्युत्क्रम लूँ तो ये हो जाएगा ए म्यू डब्ल्यू बराबर sine R upon sine I. Sine R यदि हम देखें तो ये होगा आर एंगल है angle O P dash Q और आई एंगल है ओ पी क्यू। तो मैं यहाँ लिखूंगी sine O P dash Q upon sine O P Q. इसे हम दे देते हैं समीकरण एक। अब हम समकोण त्रिभुज देखेंगे ओ पी डैश क्यू में। इस समकोण त्रिभुज में यदि इस कोण का हम साइन लें, यानी कि sine O P dash Q लें, तो ये बराबर होगा लंब बटे कर्ण, यानी कि O Q upon Q P dash के। वैसे ये दूसरा समकोण त्रिभुज देखें, त्रिभुज ओ पी क्यू में साइन ओ पी क्यू बराबर होगा O Q upon Q P. अब ये दोनों ही मान हम समीकरण एक में डालते हैं। समीकरण एक में रखने पर ए म्यू डब्ल्यू बराबर O Q upon Q P dash upon O Q upon Q P. यहाँ से ओ क्यू और ओ क्यू कैंसिल हो जाएगा, हमको क्या मिलेगा Q P upon Q P dash. इसको हम दे देते हैं समीकरण दो। चूंकि ओ और क्यू बिंदु एक दूसरे के बहुत ही पास हैं, इसलिए हम ओ के स्थान पर क्यू लिख सकते हैं। जितनी दूरी क्यू से तय की गई है उतनी ही दूरी लगभग बराबर होगी ओ से तय की गई प्रकाश किरण की। इसलिए हम यहाँ पर ओ के स्थान, क्यू के स्थान पर ओ रख देते हैं। तो समीकरण हो जाएगा ए म्यू डब्ल्यू बराबर O P upon O P dash. अब ओ पी क्या है? ये इस पी बिंदु की वास्तविक गहराई है इस आ, पानी की सतह से। और ओ पी डैश क्या है? पी डैश तो वो बिंदु है जहां पर हमको ये पी बिंदु नजर आ रहा था और इसे हमने एच डैश से दर्शाया है। तो हम लिखेंगे ए म्यू डब्ल्यू बराबर एच अपॉन एच डैश, जिसे दे देते हैं समीकरण तीन। और ये होगा ए म्यू डब्ल्यू बराबर वास्तविक गहराई अपॉन आभासी गहराई। ये संबंध होता है वास्तविक गहराई और आभासी गहराई में। वास्तविक गहराई का आभासी गहराई के साथ अनुपात बराबर होता है माध्यम के अपवर्तनांक के, यानी कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं एच डैश आभासी गहराई बराबर वास्तविक गहराई अपॉन माध्यम का अपवर्तनांक, यानी कि ए म्यू डब्ल्यू। तो एच डैश बराबर होगा एच अपॉन म्यू। अब ये कितना ऊपर उठा हुआ नजर आएगा, मतलब ये जो डिफरेंस है वो कितना होगा, इसको हम दर्शा रहे हैं डी से। तो डी बराबर हो जाएगा पी पी डैश और पी पी डैश ये किसके बराबर है? यदि ओ पी में हम ओ पी डैश माइनस करें तो पी पी डैश बराबर O P minus O P dash और पी पी डैश बराबर एच माइनस एच डैश, और हम लिख सकते हैं डी बराबर H minus H upon mu, और यहाँ से अगर एच कॉमन लें तो डी बराबर होगा एच ब्रैकेट में one minus one upon mu. इस प्रकार जो शिफ्ट होगा किसी भी तली का नीचे से ऊपर की ओर या वस्तु की स्थिति का जो शिफ्ट होगा वो निर्भर करता है उस माध्यम के अपवर्तनांक पर और उसके एक्चुअल पोजीशन पर। बच्चों, हमने सुना है कि रेगिस्तान में अकेले भटकते हुए व्यक्ति को केवल पानी ही पानी नजर आता है। वो दूर से पानी की तलाश में दौड़ते हुए जाता है और उसको वहाँ पानी भी दिखता है, लेकिन जब वो वहाँ पहुँचता है तो वहाँ खाली रेत ही रेत होती है। तो ये उसका कोई भ्रम नहीं, हम सोचते हैं कि उसकी मानसिक स्थिति का असर होता है कि उसको हर जगह पानी दिखाई दे रहा था, पर ये प्रकाश से जुड़ी हुई एक घटना है। और ये घटना कब होती है? जब प्रकाश सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करती है। हम जानते हैं कि जब प्रकाश सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करे तो वो अभिलंब से दूर मुड़ती है। जब हम आपतित कोण के मान को बढ़ा दें तो अपवर्तन कोण के मान भी बढ़ जाता है, क्योंकि स्नेल के नियम से हम जानते हैं म्यू बराबर होता है sine I upon sine R, और ये अनुपात, अ, अपतन कोण की जिया और अपवर्तन कोण की जिया ये एक निश्चित माध्यम के जोड़ों के लिए नियत रहता है। तो यदि अपवर्तन कोण का मान बढ़ाया जाए तो अपवर्तन कोण का मान भी बढ़ने लगता है। जब प्रकाश की किरण सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करे और अपतन कोण के मान को बढ़ाया जाए तो धीरे-धीरे प्रकाश की किरण अभिलंब से दूर झुकती जाएगी और एक ऐसा मान आएगा अपतन कोण का जहां प्रकाश की किरण बिल्कुल ही अपवर्तक पृष्ठ के समांतर हो जाएगी। मतलब उस कंडीशन में अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाएगा। और अपतन कोण के इसी मान को जिसके संगत अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है, इसे हम क्रांतिक कोण कहते हैं और इसे हम आईसी से दर्शाते हैं, क्योंकि क्रांतिक कोण को इंग्लिश में हम क्रिटिकल एंगल कहते हैं, इसलिए हम अपतन कोण के नीचे छोटा सा सी लिख देते हैं। तो क्रांतिक कोण को आईसी से दर्शाया जाता है।
अब अपतन कोण के मान को क्रांतिक कोण के मान से भी और अधिक बढ़ा दिया जाए, अब क्या होगा? झुकते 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 ये अपवर्तित किरण पूरी समांतर हो चुकी थी अंतरा पृष्ठ के। अब और मान बढ़ाने पर ये अपवर्तन कोण का मान और अधिक बढ़ जाएगा। अब प्रकाश की किरण वापस उसी माध्यम में पहुंच जाएगी और जब प्रकाश की किरण एक माध्यम में चलते हुए किसी पृष्ठ से टकराती है और उसी माध्यम में वापस आ जाती है तो उस घटना को हम परावर्तन के नाम से जानते हैं। यहाँ पर भी प्रकाश की किरण एक पारदर्शी माध्यम, माना कि ये जल है, यहाँ से चलती हुई वायु में प्रवेश करने वाली थी। क्योंकि जल पारदर्शी माध्यम है तो निश्चित रूप से उसे निकलने वाली किरण वायु में प्रवेश कर जाती, लेकिन यहाँ पर अपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होने के कारण अब अपवर्तन कोण 90 से भी अधिक हो गया और प्रकाश की किरण वापस उसी माध्यम में पहुंच गई। और ये घटना परावर्तन के नियम का पालन करते हुए होती है और इस घटना को हम कहते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिसमें कि प्रकाश की किरण सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करती है और अपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होता है, तो प्रकाश की किरण परावर्तन के नियम का पालन करते हुए उसी माध्यम में वापस पहुंच जाती है। यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन की दो शर्तें हैं। पहला तो प्रकाश की किरण को सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करना है। दूसरा, अपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होना चाहिए। यहाँ पर हम जल और वायु के माध्यम का एक जोड़ा लेते हैं और यहाँ पर प्रकाश की किरण जल से लेकर वायु में प्रवेश करने वाली है। यदि हम अपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के बराबर लेते हैं तो उस कंडीशन में अपवर्तन का कोण का मान 90 डिग्री होगा, यानी कि जो अपवर्तित किरण है वो अंतरापृष्ठ के समांतर हो जाएगी। इस कंडीशन में यदि हम जल के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक लें, क्योंकि प्रकाश की किरण जल से लेकर वायु में प्रवेश कर रही है, इसलिए हम यहाँ पर वायु का अपवर्तनांक जल के सापेक्ष निकालेंगे। और स्नेल के नियम के अनुसार किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक म्यू बराबर होता है sine I upon sine R, यानी अपतन कोण की जिया अपॉन अपवर्तन कोण की जिया। तो यहाँ पर W mu A बराबर होगा sine I upon sine R, यानी कि sine I C upon sine 90। अब हम जानते हैं साइन 90 बराबर होता है 1। यहाँ पर मान रखने पर हमें क्या मिलेगा, W mu A बराबर साइन आई सी।
और प्रकाश की उत्क्रमणीयता के सिद्धांत के अनुसार हम जानते हैं W mu A बराबर होगा वन अपॉन ए म्यू डब्ल्यू। तो हम यहाँ पर one upon A mu W बराबर लिखेंगे साइन आई सी और इस समीकरण का व्युत्क्रम लेने पर हमें प्राप्त होगा ए म्यू डब्ल्यू बराबर वन अपॉन साइन आई सी। यानी हम देख सकते हैं जो क्रांतिक कोण है वो माध्यम के अपवर्तनांक से जुड़ा हुआ है और वन अपॉन साइन बराबर होता है कॉसेक, तो हम यहाँ लिख सकते हैं ए म्यू डब्ल्यू बराबर cosec I C. A mu W का मतलब है हम जल का अपवर्तनांक निकाल रहे हैं वायु के सापेक्ष, यानी कि हम ये कह सकते हैं हम जल का निरपेक्ष अपवर्तनांक ज्ञात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम केवल म्यू भी लिख सकते हैं, तो म्यू बराबर हो जाएगा कोसेक आई सी। ये जो क्रांतिक कोण का मान है ये विभिन्न कारकों पे निर्भर करता है। समीकरण को देखने से हमको ये लगता है कि केवल ये अपवर्तनांक पर निर्भर कर रहा है, लेकिन अपवर्तनांक भी अन्य किन्हीं कारकों पर निर्भर करता है। तो हम देखते हैं कि इस क्रांतिक कोण का मान किन-किन कारकों पर निर्भर करता है। सबसे पहला जो समीकरण से ही हमको दिख रहा है कि क्रांतिक कोण का मान किसी भी दो माध्यम के जोड़े के अपवर्तनांक पर निर्भर कर रहा है। हमने कौन सा सघन और विरल माध्यम का जोड़ा लिया है। जब वही प्रकाश की किरण जल से वायु में प्रवेश करे तो उसका अपवर्तनांक डिफरेंट हो जाता है और कांच से वायु में प्रवेश करे तो उसका अपवर्तनांक डिफरेंट हो जाता है। इसीलिए हम लिख सकते हैं जो क्रांतिक कोण का मान है वो अपवर्तनांक के व्युत्क्रम अनुपाती होता है। इस समीकरण से हम देखें तो साइन आई सी का मान कम होगा तो अपवर्तनांक अधिक होगा, यानी अधिक अपवर्तनांक वाले माध्यम के लिए क्रांतिक कोण का मान कम होना चाहिए और कम अपवर्तनांक वाले माध्यम के लिए क्रांतिक कोण का मान अधिक होता है। दूसरा, प्रकाश के रंग पर, यानी कि प्रकाश के तरंग दैर्ध्य पर। हम जानते हैं कि जो दृश्य प्रकाश होता है उसमें सात रंग होते हैं, जिसमें लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है और बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। तो लाल रंग के तरंग दैर्ध्य के लिए अपवर्तनांक कम होता है और बैंगनी रंग के तरंग दैर्ध्य के लिए अपवर्तनांक का मान अधिक होता है। और यही कारण है कि बैंगनी रंग के लिए क्रांतिक कोण का मान कम होगा और लाल रंग के लिए क्रांतिक कोण का मान अधिक होगा। मतलब क्रांतिक कोण का मान रंग के तरंग दैर्ध्य के समानुपाती होता है।
तीसरा कारण है ताप। किसी भी माध्यम का ताप बढ़ाने से उसके क्रांति कोण का मान भी बढ़ने लगता है, क्योंकि हम जानते हैं कि इसी माध्यम का ताप बढ़ाने से उसका प्रकाशिक घनत्व घटने लगता है और प्रकाशिक घनत्व कम होगा तो उसका अपवर्तनांक भी कम हो जाएगा। परिणाम स्वरूप उस माध्यम के लिए क्रांति कोण का मान बढ़ने लगता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं ताप और क्रांति कोण का संबंध भी समानुपाती होता है।